डेविड बॉर्नर ने रोमान चक मुकाबले में मिली हार की असल वजह बताई इंडियन प्रीमेर लीग की तेरवे सीजन का तीसरा रोमान चक मुकाबला रोयल चैलेंजस बैंगलोर और संटराइजस हैदराबाद के बीच दुबा इंटरनाशनल ट्रिकेट स्टेडियम में खेल आ गया इस मैच में रोयल चैलेंजस पैंगलोर निस्सन राइजस हैदरबाद को शांदार तरीकित से पटकनी दी हारने के बाद हैदरबाद के कप्तान डेविड वाडनर ने अपनी तीम की हार की असल वजह का खुलासा किया डेविड ने बताई हार की असल वजह आईटल 2020 का पहले ही मैच में हार मिलने से डेविड वाडनर के चहरे पर निरासा साफ दिखाई दी हाला कि उन्होंने अपनी रन आउट का जिक्र किया उस तोरान उन्होंने कहा कि चहल का अंतिम ओवर मैच को बदलने वाला रहा पोस्ट मैच प्रेजन्टेशन उन्होंने कहा कि मुझे याद नहीं कि पिछली बार मैं इस तरह आउट हुआ था इस खेल में कुछ चीज़ें ऐसी हुई है जो मैंने कभी नहीं देखी मिशेल बहुत साहसी खिलाडी है उम्यूद है कि उनकी हालत बुरी नहीं है ये उनके लिए काफी दर्दनाग भी था चेहल का आखरी ओवर वहाँ से टर्निंग पॉइंट था हमें ड्राइंग बोर्ड पर जाना होगा हम सपस्ट रूप से आज जो हुआ ठीक नहीं कर सकते लेकिन हमें आबु धवी में अपने अगले खेल से पहले उच्छा के साथ वापस आना होगा कडिन मेहनत करनी होगी